अमेरिका का फर्मान खाली करो लेबनन लेबनन के दक्षणी और इसराइल के उत्तरी इलाके में इस वक्त जो माहौल है वो ठीक नहीं है क्योंकि युद के खतरनाक अलार्म के बीच अमेरिका ने महा तबाही का एक नया हुटर बजा दिया है जिससे मिडल इस में रहने वाले तमाम लोगों के लिए खतरा बढ़ गया है क्योंकि इसराइल कुछ बड़ा करने वाला है जिसकी जद में लेबनन भी आने वाला है यह रिपोर्ट देखिए और समझेए क्यूं अमेरिका की तरफ से लेबनन खाली करने का फर्मान आया जितना जल्दी हो सके लेबनान को छोड़ दें ये मैसेज जो अभी आपने सुना ये अमरीका की तरफ से अपने उन्नागरिकों के लिए था जो इस वक्त लेबनान की राजःदानी बैरूत में है लेकिन अब अमरीका ने अपने इन्नागरिकों को जितनी जल्दी हो सके लेबनान छोड़ने को कहा है अमरीका की इस चेतावनी ने सवालों की लिस्ट लंब भी कर दी है क्या लेबनान में कुछ बड़ा होने वाला है या मुसाद अपनी नई चाल चलने वाला है क्या ये हमला पेचर और वोकी टौकी से भी भयानक होने वाला है सूपर पावर अमेरिका की तरफ से अपने नागरिकों को दिये इस मैसेज ने दुनिया के कई और मुलकों की भी टेंशन बढ़ा दी है और सब ने अपने नागरिकों को लेबनान की राजधानी जितना जल्दी हो सके खाली करने को कहा है जिन देशों ने लिबनान खाली करने को कहा है उन में अमरीका, फ्रांस, कनडा और बेटन शामिल है इन सभी ने अपने नागरिकों को पहले से अलट रहने के लिए कह दिया है क्योंकि देर की तो दूतावास भी मदद नहीं कर पाएगा ये बात सही है कि हमले का दायरे काफी बड़ा था और फिर हमें किसी तरह की कोच यतावनी भी नहीं मिली थी जैसा कि पूर्ट ब्लास्क के दौरान हुआ था और तलब है कि इसराइल लगातार लिबनान के उत्तरी बार्डर पर एक के बाद एक मिसाल दाग रहा है जिससे पूरा आस्मान धुए से भर गया है लेकिन अब जल्द ही कुछ बड़ा होने वाला है क्योंकि इसराइल ने कसम खाई है कि वो जब तक हिजबुल्ला के एक एक लड़ाकी की खबर नहीं खोदेगा चुप नहीं बैठेगा हमारे पास अभी बहुत सारी ख्शामता है बहुत सारी टेकनलोजी है जने हम भविशे में अलग अलग स्टेज पर अलग अलग समय पर इस्तेमाल करेंगे हफ़ते पर पहले इसराइल के परधान मंतरी बेंजमिन नितिरनेहू ने युद कैबनेट में ऐलान किया था कि हमास और हिजबुल्ला से सीड़ी टक्कर का समय आ गया है जिसके बाद हिजबुल्ला पर इसराइल लगातार बंबरसा रहा है अब तक इसराइल हिजबुल्ला के कई टाप कमांडर को मार चुका है इसको लेकर इसराइल की सेना ने एक तस्वीर जारी की है जिसके जर्ये उसने बताने की कोशिश की है कि वो आपरेशन हिजबुल्ला के गरीब पहुच गया है लेकिन जिस तरह का फर्मार अमरिका की तरफ से आया है उसने लबनान की भी धरकन बढ़ा दी है क्योंकि अगर इसराइल ने हिजबुल्ला को खत्म करने के लिए कुछ बढ़ा किया तो उसकी सदमें बैरूत भी आएगा और फिर लबनान का हाल भी गाजा जैसा हो जाएगा एबीपी नियूज आपको रखे आगे